तो शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास को और आज हम इसक्स करेंगे प्रैंबल को प्रैंबल जो है वो बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है और यहां से अगर आप देखोगे ना एक्जाम्ट में प्रेविए से क्वेशन भी चेक करोगे प्रेविश साथ में देखना बेसिक मे हमारे समीदान का नेचर क्या है हमारे समीदान में क्या मैंशमीदान में इदैने है सिर्फ प्रैंबल में यहां पर आपको इन्ग्रेडियेंट्स जो मिलेंगे वो कही न कही हमारे freedom struggle के part है तो मतलब जüstना हमारे freedom जो हमारे hero's थे freedom fighters थे उन्होँने जो जो सोचा था कि हमने अपना देश ऐसा बनाना है हमारा देश ऐसा होना चाहिए हमारा देश में सरकार ऐसी होना चाहिए हमारे देश में इसको ये right मिलना चाहिए ये सभी प्रेंबल में है तो मतलब कही न कि जो inspirations जो thoughts, process उनके थे वो सभी भी जो है वो प्रेंबल में mentioned है ये याद करना बहुत जरूरी है We the people of India से लेकर at the end, end तक this constitution तक ये पूरा याद करना बहुत जरूरी है और एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे अपने experience के साथ कि जो इसमें लिख रखा है न वही याद रखना है कहीं पे भी हमें अपना extra mind नहीं लगाना कहीं क्योंकि exam में पता क्या करते हैं इकड़ाम में कहें देंगे वो equality economic equality लेकिन economic equality यहां नहीं है justice economic clearव मैं क्या कहा रहा हूँ यह तो जो इसमें दे रखा भाना उसके उसको पर strictly believe करना कि वो करते हैं ऐसा जानबुझ के कि वा economic inequality quality को economic में डाल देंगे और हमें लगे कि हाँ ठीक है यार वैद का इक्वल डिस्ट्रिबिशन होना चाहिए तो वह एक तरह से इक्वालिटी हुई लेकिन इक्वालिटी सिर्फ यहाँ पर स्टेटस और अपर्चुनिटी की तो यह चीज को अपने माइंड में रखना कि जो प्रेमबल में कहा गया है सिर्फ वही जो है वो सब कुछ सच है बाकी कुछ नहीं है तो फ्रेमबल जो है वो एक अटोड़क्शन है हमारे सांविधान की जो philosophy प्रेमर्स जो जिन्हों ने सम्हिधान बनाया या जो फ्रेडम फाइटर थे उनके माइंड के जो थोर्टस थे कि भारत का सम्हिधान किस तरह से होना चाहिए वो सभी जो है वो इसमें मैंट्शन तो इसे यह यह याद रखना है लो में भारत से उसके बाद भारत ने ज्स्टम को रखंख एक जूरिस्ट थे फाल की वाला है इन्हों ने कहा है प्रांबल को identity card of the constitution ये नाम याद रखना बहुत ज़रूरी है अगर आप allied का exam देने जा रहे हो तो इस नाम को याद रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पूछ लेंगे वो कि प्रेंबल को identity card किसने का है तो इसको अब याद करने का सबसे best तरीका क्या है IP से याद रखना आपसको NA को भूल जाओ IP से identity और P से फाल की वाला तो यह हो गया IP address तो यानि की identity card और NA फाल की वाला इन दोनों को हम आपस में link करके याद कर सकते हैं अब हमारा सम्विदान क्या बताता है हमारा सम्विदान बताता है कि सबसे पहले कि source of the constitution या source of the power वो है people हमारा सम्विदान power कहां से drive कर रहा है हमारी सरकार जो है वो power कहां से drive कर रही है people से लोगों से दूसरा यह बता रहा है nature of the Indian state की भारत जो एक state अब state word यहाँ पर use हो रहा है confuse मत हो ना state polity की language में देश को state कहा जाता है यहाँ जब state word हम follow कर रहे है Indian state तो यहाँ पर हम पूरे देश की बात कर रहे है ना कि Indian states की तो यहाँ पर यह बता रहा है कि nature of the Indian state की भारत का जो है वो nature कैसा है उसमें हमने बोला कि sovereign है यानि कि अजाद है socialist है secular है धर्म रिपेक्ष है और democratic और republic है मतले हैं कि गंतंतर देश है भारत objectives साथ में यह बताता है objectives की हमारे क्या क्या objective है plus यह बताता है date of adoption कि हमारे सम्विधान को कब adopt किया गया 26 November 1949 यह बहुत जरूरी है याद करना यह date देखो एक तो यह हो गया जो हमें याद करना है दूसरा पॉइंट हो गया यह prelims के लिए यह बहुत जादा important है आपको direct वो date पूछता है कब जो है वो सम्विधान को adopt किया गया तो adopt किया गया था 26 November 1949 को और implement कर रखा है 26 January 1950 को 26 January 1950 को हम कौन साथ दे celebrate करते है Republic Day ऐसा क्यों करते है 26 January का दीन कि परस्टाइम इंडिपेंडेंडेंस की जो वो थी कॉल वो इस दिन ली गई थी और कौन से एर में ली गई थी नहीं आदारा 1930 1930 1930 में का आगया था पोनव स्वराज डे तो वो जो पोनव स्वराज डे था वो इस दिन जो हो को इसलिए उसके बाद से हम जो हो 26 जनवरी को जाओ वो एक तरा से जो हो जादी का दिवस मना आता है इंक्वार्ट है हमारे लिए तो इसलिए हमने इसको कहा कि इस दिन हम आपने सम्हिधान को लागू करेंगे ठीक है क्लियर इस इंडियन कंसिट्यूशन अगर हम बात करें कि हमारा जो सम्हिधान का जो प्रैम्वल है वो बेजड है एक रजूलुशन के उपर यह रजूलुशन है अब्जेक्टिव रेजूलुशन सब्सक्राइब साथ इस तरह साथ इस तरह से क्लियर इस चनबरी होगा यह जुलाई यहां से ठीक कर देना यहां पर जन्वरी होगा यह जो ड्राफ्ट है यह जो है वो रिजुशन पास किया गया था 13 दिसंबर को उसके बाद 22 जन्वरी को इसको जो है वो एक्सेप्ट कर लिए गया था यह पास हो गया था जिसके दिहाब हमारा सम्विधान में प्रैंबल मेंशिन कर रखता है अब्जेक्टिव रिजुशन था तो इसमें जब पंडित नहरू ने मूव किया तो उन्होंने क्या क्या बात करी उन्होंने बोला कि फंडमेंटल राइट होने चाहिए जो हमारे सम्विधान में अभी है उन्होंने बोला कि इंडिपेंडेंटट रिपब्लीं होने चाहिए जो कि हम है इन्होंने बोला कि सोवड़न होने चाहिए वह भी हम है powerful source, सम्विधान में प्रैंबल में सबसे पहले यही कहार रखा है कि इसकी । लोगों के पास और हमने इस बार के लोकसवा एलेक्शन में यह देखा भी उसके बाद की सरकार को क्या करना है जितने भी बैकवर्ड क्लासीज है माइनौरिटीज हैं उनके इंटरस्ट को सिमिलर सरकार ऐसा करती भी है सरकार ने कमिशन्स बनाए सरकार ने अलगलग राइटो दे रही है सरकार प्रोटेक्ट कर रही है माइनौरिटीज को भी जो है वो राइटो हैं माइन इनटेर्टीज को एक जो है वह जोड़ीचन में जो है वो jobs दे रही हैं तो ये सभी apply होता है objective resolution के अंदर फिर यहाँ पर कहा गया कि हमें अपने देश की integrity को भी maintain करना है कि जो territory है हमें उन सब को जोड़ कर रखना है साथ में international peace और cooperation भी जो होना चाहिए यह जब resolution जब पास के जब उन्होंने रखा constitute assembly में तो वहाँ पर जो है वो यह कहा गया था तो यह सभी बातों को जो है वो जो है वो यहाँ पर जो है वो कहा और साथ में justice, equality, liberty भी है यह objective resolution का पास है यह मैंने इसलिए यहाँ पर लिख दिया क्योंकि आपको na question exam में पूछा जा सकता है कि which of the following is not under the objective resolution तो यह सभी जो है वो objective resolution का पाट है तो इसलिए इनको mind में रखना बहुत ज़रूरी है then उसके बाद चलते है components के ओपर और keywords के ओपर कि हमारे प्रेंबल में ऐसा क्या क्या कहा गया है तो सबसे पहले कहा गया है we the people of India हम भारत के नागरिक यह बता रहा है it indicates that कि हमारे पास कहा है ultimate sovereignty है हम पूरे अजाद है पूरी independent authority है हमारे पास to manage the state affairs 1947 में जब देश अजाद हुआ तो उस time पे हमें जब यह clear हो गया कि अब हमारे उपर जो है वो कोई भी authority नहीं है हम अपने अपने जितने भी affairs होंगे देश के उन सभी को खुद manage कर सकते है sovereign का मतलब भी similar हो गया कि independent authority जिसमें भारत अब एक dominion नहीं है कोई भी हमारे उपर बाहर से जो है वो power rule नहीं करेगी जैसा कि 1947 से पहले ऐसा हो रहा था कि rule करते थी और इसका example मैं आपको समझाता हूँ 1947 से पहले जितने भी कानून बने वो कानून कहां से बन के आते थे ब्रिटेन से ठीक है 1919 का Government of India Act हो गया यह अगर हम बात करें 1935 का Government of India Act 1935 1858 का Government of India Act यह सभी कहां से बन के आये थे ब्रिटेन से बन के आये थे तो that means कि बाहर से पावर जो हो कानून बना कर लेकर आ रही थी लेकिन यहां पर sovereign का मतलब यह है कि अब हम अपने जो कानून है वो खुद बनाएंगे तो इसलिए सम्विदान हमने अपना खुद बनाया एक independent authority है जिसमें हमारे पास यह भी पूरा अधिकार है कि हम किसी भी territory को acquire कर सकते हैं और seed कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि अगर हम अजाद हो गया तो हम अ को acquire किया हमने अंडवा निकोबार को acquire किया इसी तरह से वह सभी हमारा इसी तरह से पार्ट बने आए क्योंकि वह territory हमने बाद में जो है वह अपने भारत में शामिल की है क्लियर कि जी सर देन उसके बाद नेक्स आता है सोचलिस्ट वर्ड अब सबसे पहले को याद इपना कि हमारे सम्मिधान में और इजनली यह वर्ड मैंके नहीं है एक काम करूं मैं आपको एक आइडिया देखा हूं यहाँ पर आपने यह वाले वर्ड लिखो यहाँ यह यह लिखो सारे सारे सोवरें सोब्रेंश सोचलिस्ट सेकुलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक यह पांचों के पांचों को लिखो करल सोबरेन सोशिलिस्ट सेफुलर डमोक्राइटिक रवाarden के सबक्राइब एक विद्धे रहा हूं मैं में इसे लिख्वाया यहां पर कहा गया कि यह जो सुर्टर handling में अब सोशलिस्ट वहां से काड़ दो सोशलिस्ट जहां पर आपने लिखा है उसको इस तरह से क्रॉस्ट पर दू कि इसका मतलब यह हो गया कि और इजनली नॉट मैंशनिंट कंसिट्यूशन प्रेंबल में यह वर्ड और इजनली नहीं था यह एड किया गया था 42nd Amendment Act 1976 और यह 42nd Amendment Act है इसको मिनी Constitution भी कहा गया है अब सोशलिस्ट भी दो तरह कहता है सोशलिस्ट का मतलब क्या होगा देखो सोशलिस्ट में हमें याद रखना है सोसाइटी को सोसाइटी से इंक्लूड होती है कॉमिनिटी तो सोशलिस्ट में यह कहा गया है कि सब कुछ जो है वो कॉमिनिटी का है किसी का प्रैवेट प्रॉपटी नहीं है भाई सब कुछ देश का है यह होगे socialism इसमें भी दो तरह का जो है वो socialism होता है एक होता है communistic socialism जिसमे state socialism होता है कि state क्या करती है सारा कुछ control करके रखती है state बोलते है कि इसके पास इतनी property रहेगी इससे ज़्यादा नहीं होगी state बोलती है कि पूरी property मेरे मेरा right है पहला उसके बाद मैं आपको जो हूँ मेरा काम है आप सभी को job protect करना और आप सभी को growth and development के पास पर लेकर जाना पहला point हो गया यह clear हो गया यह और यह रशिया में follow किया जाता है रशिया चाइना में यह follow किया जाता है वहाँ पर सब कुछ straight का है straight controlled है दूसरा हो गया democratic socialism democratic socialism में ऐसा होता है यहाँ पर कहा गया mixed इसमें कहा गयी कुछ सरकार का और कुछ private तो भारत जो follow करता है वो करता है democratic socialism को हमारे यहाँ पर public property यह concept भी है और private property का concept भी है private यानि कि मेरे पास अपने खुद की जमीन भी है और साथ में मैं public property पर भी जो है वो public property का concept भी है कि मैं जो हो सरकारी roads के थूरू use कर सकता हूँ सरकारी buses सरकारी पार्क वेगरा में जा सकता हूँ यह clear हो गया अजी अब हमारा जो socialism है देखो अब next question कि इस तरह से बन सकता है exam में हमारा जो socialism है अब हमने बात की अब socialism में जब concept आता है तो एक marquism आता इंग पॉर्टेंट है कारल मार्क से यह इंग पॉर्टेंट आते हैं और दूसरा गांधिजम तो हमारा जो socialism है वो थोड़ा सा गांधी जी की तरफ को turned है हम गांधी जी की तरह सोचते हैं socialism के लिए और बट लेकिन जब हमने यह reforms किये थे LPG, liberalization, globalization and privatization जब हमने यह reforms किये थे 1991 में तो उसके बाद हमारा जो यह socialism था यह जो थोड़ा सा dilute हो गये था मतलब क्या हुआ था कि पहले 1991 से पहले क्या था कि सब कुछ सरकार के control में था private property का concept उतना नहीं था जितना होना चाहिए था यानि कि privatization उतनी नहीं थी लेकिन 1991 में के जब हमने रिफॉर्म किये थो हमने क्या क्या प्रायवटीजेशन का कंसेब्ट शुरू किया तो जहां भी प्रायवेट का प्रायवट उत Imaki रioso का संच्छ्योष यह वहां पे socialism का फोछ तुड़ा सा डाय लूट हो जब चूटकि जहां पे प्राइवेट कंसेप्ट आता है वहां आता है कैपिटलीजम मतलब कि जहां पर पूरी की पूरी जो कंट्रोल है ट्रेड एंड कॉमर्स मार्कीट है उसको कौन कंट्रोल कर रहा है प्राइवेट ओनर्स जैसे कि USA में होता है जो वेस्ट कंट्रीज है वहां पर यह होता है कि वहां पर कैपिटलिजम का कंसेप्ट मतलब एक तरह से मार्कीट सिस्टम एकनॉमिक ग्रोथ और डेवलोपेंट आपकी किस के ओपर डिपेंड है प्राइवीट ओनर्स के ओपर क्लियर हो गया जी सर क्योंकि यह वर्ड भी आइड किया गया था 42 अमंडमेंट एक 1976 से और इजनली नॉट मैंशन इन कंसिटूशन और प्रेमबल सेकुलिरिजम एक आइडिलॉजी है जिसमें यह कहा गया है कि स्टेट जो है वो किसी भी रिलीजिन को या तो प्रमोट नहीं करेगी या फिर इसमें सबसे पहले आता है कि स्टेट या तो किसी रिलीजिन को प्रमोट ना करे यह सभी रिलीजिन को एक्सेप्ट करे तो भार हम इसको पूरा cover कर देंगे अब negative concept और positive concept negative हो गया जब state क्या कर रही है complete separation कर रही है religion को और state को मतलब उन्हें का कि सरकार का religion के साथ कोई लेना देना है ही नहीं सरकार ये बोल रही है कि हमारा religion के साथ कोई लेना देना नहीं है अगर किसी को अपने religious affair manage करने तो वो खुद करे सरकार उसमें fund भी नहीं देगी सरकार उसको financial assistant भी नहीं देगी कोई support जो हो सरकार नहीं कर रही है और ये concept जो है वो western model है France में mainly follow क्या जाता है और France में जो है वो religion जो है वो बिल्कुल separate होता है state से दूसरा concept आता है positive concept positive concept में हम क्या कर रहे है हम बोल रहे है कि हम equal respect दे रहे है सभी religions को हमने एक religion की बात नहीं की हमने कहा कि हम सभी religions को protect कर रहे है अब जहां पर हम क्या कर रहे है protect करने के लिए हम उन्हें financial aid भी दे रहे है तो सरकार fund देती है religious institutions को plus साथ में ये कह रही है हमारा सरकार ये भी बोल रही है कि हम अगर आपको fund दे रहे हैं तो हमारी साथ में ये responsibility भी बनती है कि आपके पास public order और harmony जो है वो खराब नहीं होनी चेए वो effect नहीं होनी चेए तो इसलिए सरकार ने क्या किया यहाँ पर reforms को भी फिवर्ड किया और इसका एक्जामपल है ट्रिपल तलाग सुप्रीम कोड ने ट्रिपल तलाग को बैन क्यों किया सुप्रीम कोड ने यही कहा कि देखो हम positive concept follow कर रहे हैं हम कह रहे हैं कि ठीक है आपका rules and regulation है हम respect करते हैं लेकिन ये public order को effect कर रहा है तो जहाँ पी public order effect हो रहा है और रिलिजियस freedom to minorities कि minorities को जो हमने religious freedom दिये तो वह भी किस में आता है आपका एक तरह से positive concept में आता है तो यह तीनों को याद में रखना कि कौन से जब आपके positive होगे कौन से negative होगे question मनने के chances हो जाते हैं क्योंकि अभी in depth detail में questions पूछे जा रहे हैं देन उसके बाद आता है democratic democratic मतलब supreme power in people head अब democracy भी दो तरह की होती है एक direct democracy होती है और एक indirect democracy होती है direct democracy क्या होती है जब लोग खुद decision ले रहे हैं जब लोग खुद decision ले रहे हैं माल लिजे अभी होता है अभी हमारे यहाँ पर भारत में क्या होता है कि हमारेafa decision की हम लोग डिशिजन हैatta parlement rep revision टो जहां पर लोग decision खुद लेते हैं तो लोग decision कैसे लेते हैं उनके पास चार device उते हैं चार डिवाइस होते हैं उनके parenndum initiatives recall और प्लेबिस साइट यह चारो याद रखना मोस्ट इंग्पॉर्टन क्वेशन बनता है कि कौन सा इसमें से डेमोक्रिसी का डारेक्ट डेमोक्रिसी वा फीचर है चार वर्ड याद रखने हैं सिर्फ इन डेप्थ में डेटेल में हमें नहीं जाना में और इसका एक्जामपल आगा स्विजलेंड डारेक्ट डेमोक्रिसी में लोगों की डारेक्ट इन्वाल्मेंट होती है सरकार में बिल्कुल डारेक्ट डिसीजन लेना है कोई भी कानून पास करना है डारेक्ट वोट होगा फिर वह पास होगा अगर मेजॉर्टी अब डारेक्ट करते हैं तो वह पास होगा नहीं तो न एलेक्ट कर रहें तो रिपर्जेंटेटीव डैटर देमोकरिसी एक और बहारत में आता है एक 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 डारीक डैरेक्ड देमोकरिशी का जहां पर यह सिजीव रेफरेंडम इनिशेटिव पिलिबिससाइटिया सब बोता है पंचाहिती राध पंचाहिती राध सिस्ट्म कैसे ग्राम सभा टोके ग्राम सभा में जितने भी जो भी वोट डाल रहा है 18 साल से उपर यह 18 साल का वह इसका मेंबर होता है जनमन्ज होते हैं सब्कुर्ण। पेपर में की democratic decentralization किससे लिंक कर रही है अब चलते हैं इंडारेक्ट डेमोकरिसी की दुप इंडारेक्ट डेमोकरिसी में क्या होता है कि लोग ना डारेक्ली नहीं रूल करते हैं इंडारेक्ली करते हैं मतलग अपने representatives तो माल लीचे ये 100 people हुए इन 100 people ने 10 representative जो है वो select कर लिए ये 10 representative जो है फिर सरकार चलाएंगे ये काम करेंगे ये देश को चलाएंगे लेकिन ये इनको back on कर रहा है ये 100 लोग इनकी power जो है वो ये 100 लोगों से आ रही है तो इसको बोलता है indirect democracy अब indirect democracy में भी दो तरह की democracy होती है एक parliamentary form of democracy होती है एक presidential form of democracy होती है parliamentary form of government और presidential दोनों याद रखना में इसको चार्ट form में इसलिए बनाया है या आपको लक्षमिगान में इस तरह से नहीं मिलेगा presidential में क्या होता है कि presidential में जब head of the state और head of the government एक होता है सबसे पहले तो याब जबना head of the state और head of the government एक ही होगा और दूसरा यहाँ पर यह है कि executive जो है वो independent होगी legislative से USA में क्या होता है यहाँ पर USA में कि जो USA में council of ministers होते है न वो president अपनी मर्जी से elect करता है जरूरी नहीं है कि वो senate का member हो president अपनी मर्जी से अपनी council of ministers सेलेक्ट करता है जब वो अपनी मर्जी से select कर रहा है तो वो responsible होंगे क्या parliament को वहाँ की parliament को नहीं तो presidential democracy में executive legislative को responsible नहीं होता है और साथ में यहाँ पर सिर्फ एक executive होती है वो होती है president यानि कि single executive जो है वो यहां पर होती है लेकिन भारत के case में हम follow करते है parliamentary democracy को जिसमें यहां पर दो concept आते हैं दो executive आते हैं एक nominal executive आता है और एक real executive आता है जो आपका nominal executive होता है यह होता है head of the state और इसको कहते हैं आप president of India मुझे बताओ कि मैंने आपको कल भी बता था कि जो और presidential में क्या है single executive वहां पर PM होता ही नहीं है अब यहां पर एक बात समझो हमने बोला हमने select किये थे 542 MPs ठीक है यह MP में से for example मान लीजिए साथ बन गए council of ministers बने तो इसमें से ही council of ministers और council of ministers क्या होती है एक्जिक्विटिव होती है ना अब देखो concept समझो कि यह council of ministers का पार्ट है 542 का मतलब council of executive is a part of legislative होंगे किसको legislative को तो यहां पर parliamentary form of concept में आता है parliamentary form of government में आता है collective responsibility का concept कि executive जो है वो responsible होगा किसको legislative को कोई भी काम अगर council of ministers कर रहा है यह 60 लोग कर रहे हैं तो इनको जवाब कहां पर देना पड़ेगा पार्लेमेंट में और इसको इस तरह समझे दो समझते है for example है कि मोधी जी ने कोई इनिशे मोधी जी की सरकार में हो रा हो मिनिस्टर आमिशाजी ने कोई initiative लिया ठीक है तो मोधी जी ने आमिशाजी वो कहा कि भाई भाई ध्यान से करना ठीक है मिरको जवाब देना है लोग सबा में तो जब उन्हें ने कहा कि भाई मुझे जवाब देना है लोग सबा में तो that means executive responsible to the legislative clear अब यहां पर concept आता है कि क्यू responsible क्यू responsible वाला तो clear हो गया कि हमने elect किया और उसका पार्ट है लेकिन how responsible किस तरह से responsible होगी तो इसमें आता है no confidence motion सबसे प्यालो no confidence motion को हम पूरा detail में discuss करेंगे ठीक है दूसरा आता है sensual motion तीसरा आता है motion of thanks वर चौता अब सब्सक्राइब को यहां पर भी करवा देता हूं लेकिन यहां थोड़ा आपको समझना पड़ेगा इसको इंड़ेप्स क्यूंकि पार्लेमेंट का पार्ट है तो पार्लेमेंट भी कपर होगा अरज किया सर आपने बोला था कि हम क्या करेंगे हम जो है वो में के लिए जाओ पंदरा सुर रुपे लेकर आएंगे आपने का था ब्लैक मनी वापिस आईगी कहां ही सर तो यह जो पूछे जा रहे हैं यह होता है क्वेशन आवर का पार्ट और जब हम किसी से कोशन पूछ यह अभी इंग निउस में हैं मोच्छनों फांक्स का मतलब यह हुआ कि जब भी नई सरकार बनती है या जब भी प्रेजडेंट जो है वो यह हम पहला सेशन जो एक रहे कब हैं तो यह अल्टिमेटली सारे के सारे काम जो हैं वो सरकार प्रेजिटंट के नाम पर ही करती हैं तो उसके बाद पाफ होता है अगर यह motion of thanks पास ना हो तो इसको जो हो सरकार का failure consider कि अधाता है मतलब कि जो हमारे representatives हैं उनको सरकार पर विश्वास इन ही है और अगर यह करें पास ना हो तो सरकार गिर जाते हो जाते हूं है कि अग्या इस जिए को भूशन ओव थैंक्स कौन देते हैं यह मुशन ओव थैंक्स जो है यह जब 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 प्रेजदेट पीच्छ खतम हो जाती है तो उसके बाद यह वह पारलमेंट्स में हमारी वह इंट्रेटीूज् सेंशोर मोशन सेंशोर मोशन को मैं आपको डिटेल में करवा हुआ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टन ये पूरा पर्टिक्लर हो जाएगा नो कॉन्फिटेंस मोशन का मतलब ये हो गया कि सरकार में लोगों का विश्वास ही नहीं रहा जिसे फॉर एजंपल रफेल जब आया ना भारत में तो रफेल आया तो रफेल का जो प्राइस था वो एकदम से बहुत जादा हो गया थो एमपी जो थे लोकसवा में उन्होंने कहा कि हमें विश्वास नहीं है सरकार में इसमें घोटाला हो रखा है तो उन्होंने क्या क्या नो कॉन्फिदेंस मोशन में अब अगर यह पास हो गया इसकी भी डिटेल प्रसीजर है मुसको कवर करेंगे अगर यह पास हो गया तो जो council of minister होगी वो पूरी की पूरी जो आव रिजाइन कर देगी पीम रिजाइन करेंगे और जैसे पीम हटे council of minister खत्म फिर नई council of minister बनेगी नया पीम पॉइंट होगा क्लेर हुआ हांज़ देन उसके बाद next आता है republic censure motion को मैं आपको डिटेल में करवा होगा फिए दोनों no confidence और censure यह दोनों बहुत important है question गुमा फिरा के यहां से पूचे जाता है republic का मतलब हो गया head of the state elected है not hereditary hereditary नहीं होगा क्या होगा elected होगा अब democratic polity दो तरह क्यों की है एक उतिया मुनार्क जिसमें जो head of the state होगा उसको हम कह रहे हैं कि वो hereditary होगा जैसा कि UK, Australia, Canada में UK, Australia, Canada अस्ट्रेलिया, Canada में भी जो है वो queen UK की है उसी को consider किया जाता है head of the state Democratic Republic का दूसरा, Democratic Party का दूसरा part होता है Republic Republic यानि कि जो elected head है, जो state है वो elected head है और वो क्या होगा? या तो direct होगा जो USA में होता है और indirect होगा जो USA में चार साल के लिए ठोता है और इंडिया में पांच साल के लिए ठोता है अब मुझे बताओ कि क्या इंडिया में जो है वो एक प्रेजजिटन्स मलोटीबल टाइम फोसकता या नहीं होसकता नई ज़र मलोटीबल टाइम में कि राजिंदर परसाज जी कितनी बार एलेक्ट हो सकते हैं अब यह आपको हमेशा याद रहेगा लेकिन युएस से में इसा नहीं है युएस से में सिर्फ आठ साल के लिए यानिकि दो टर्म के बाद आप नहीं एलेक्ट हो सकते तो यह गया डिवर पब्लीक इस्टम दैन उस जा नहीं हम जब हम बात करें सोशल जस्टिस तो हम बोल रहे हैं कि हमें एक्वल ट्रेटमेंट करना है और नो डिस्क्रिमिनेशन कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए स्पैशल प्रवीजन्स नहीं होने चाहिए प्रविलिजिस नहीं देनी है स्पैशल लेकिन एक् तो special treatment का exception है आपने बोला हां वो backward classes के लिए minorities के लिए women के लिए children के लिए वो सब fundamental rights में cover करें यहां हमें याद रखना है कि हम कह रहे हैं social में social justice का मतलब हो गया कि हमें equal treatment करना है no discrimination absence of special privileges and improvement of backward classes कि हमें backward classes के improvement देखो अब यहां पे concept जो हमारी beauty है हमारे constitution की कि हर चीज जो अभी होनी है वो already mention कर रही है इन्होंने बोला कि absence of special privileges कोई special privileges नहीं होगी लेकिन साथ में यह भी कह दिया कि improvement of backward classes भी करनी है भाई तो अगर सरकार कोई STSCOBC के लिए कानून बना रही है तो वो सरकार बोलते हैं कि देखो हमें यह भी कहा गया है हमें improvement भी करनी है हमें absence of special privileges का भी ध्यान रखना है और हमें improvement भी करनी है तो improvement करने के लिए हमें तो commission बनाने पड़ेंगे तो यह concept दोनों यहां पर होता है इसको याद रखना और यह जो हम social economic political justice की बात करते हैं न यह हमने Russian revolution से लिया है यह याद रखना यह Russian revolution का concept है इकनॉमिक में अगर हम बात करें तो economic factor में यहां पर कहा गया है कि no discrimination on the basis of the economic factor कि कि किसी पे भी जो इकनॉमिक फेक्टर के उस पर जो हम discriminate नहीं करेंगे फर इसका मतलब यह निया कि हम तिरे नहीं को discriminate करेंगे या अगर मैं गरीब हूं तो इसका मतलब यह नहीं है कि मेरे साथ जो वो discrimination होगा नहीं मैं फिर भी वोट डालने जाऊँगा मेरी वोट की पावर उतनी होगी जितनी एक अमीर की होगी तो इसका मतलब यह नो discrimination अंदा बेसित अब इकनाविक फैक्टर क्लियर है वाँ जी लेकिन अब हम ऐसा क्यों करेंगे क्योंकि हम दो रहा है डेमोग्रेटिक सोशलिजम समझना भी पूछने वाला हूं आप समय हम बोड़े डेमोग्रेटिक सोशलिजम जिसमें हमने बोला पबलीक प्रापर्टी और प्रेविट प्रोपर्टी अब अगर कोई जमीन्दार है जिसके पास है भाई पूरा पहाड उसकी गलती थोड़ी ना है वो उसकी भी तो प्राइवेट प्रॉपर्टी भी परस्नल और वो कंसेट्ट डेमोग्रेटिक सोशलिजम में आता है फिर हमने क्यों बोल दिया कि हमें जमेंदारी सिस्टम को अबॉलिश करता है जब यहां पर यह decision लिया गया कि हमें जमेंदारी सिस्टम को अबॉलिश करना है तो हमारे समझनिदान में एक part एड किया गया एक schedule एड किया गया जो है ninth schedule और इस ninth schedule में यह कहा गया यह first amendment से हुआ है first constitutional amendment act की गयती 1951 में इस schedule में कहा गया कि कोई भी कानू में अगर इस schedule के अंदर डाल देते हैं तो फिर वो जो है वो Supreme Court उसको जो है वो चैलेंज नहीं Supreme Court में वो चैलेंज नहीं होगा अब ऐसा क्यों कि आ गया क्योंकि देखो तो डेमोक्रेटिक सोशलिजम में पब्लिक प्राइवेट दोनों कंसेप्ट आ रहा है मतलब जमींदार के पास अगर बहुत सारी जमीन है तो वो उसका प्राइवेट राइट है और कि अगर सरकार उसे जमीन चीने घी तो उसकेस में वो कहां जाएगा Supreme Court के पास अगर मेरी प्राइट चली जाते तो मैं Supreme Court यह जोडिशे के पास जाओंगा नकि तो उसकेस में क्या होगा तो सरकार ने क्या बोला कि यह जाना पाए मैं पहले ही नाई शडूल बना देता हूं और जो कानून में बनाऊगा वो इस शेडूल के अंदर डालेगा सरकार ने बोला वो इस शेडूल के अंदर चल जाएगी जब इस नाइन शेडूल के अंदर चली गई तो वो चैलेंज नहीं होगी तो जमीनदारी सिस्टम अवाल इसले किया गया था यहां पे क्योंकि वेल्थ जो थी रही वो घंसेडरेटीटि थी जमीनदार्स के पास और 1951 में हमने बोला कि हमें ए ग्रीकल्चर ग्रों करना हमें एग्रिकल्चर चाहिए हमारे पास फूल प्रेड्चिन होनी चाहिए हमें इक्क्रावलेटी प्रमोट करनी है अब एक्वालिटी प्रमोट कैसे करेंगे जब फार्मर के पास जमीन ही नहीं होगी तो वह काम केसे करेगा को तो इसलिए सबसे पहले यहां पर जमीनदारे सिस्टम को अब पाकिस्तान ने सब गरीब के पास अपनी कुछ कुछ जमीन तो है है और हर के पास अपनी जो है वह आज के टाइम पे जमीन है लागे तो मतलब जो भी प्राइवेट प्रॉपृटी है या जो भी जिनके पास भी है लाइंड वो अंडर नाइंथ शेडिव लाएगी नए गानून 9th आइगा जमीनदारी अबॉलिशमेंट का जो कानून था वो नाइज चेडियूल में एड़ के आ गया अच्छा उससे फिर जमीनदारी हट गई जब जमीनदारी सिस्टम अट गया तो दैट मीन्स बड़े-बड़े जमीनदार थे जो उनके पाश जमीन थी वो डिस्ट्रॉब जागीर नहीं जागीर तो जमीन दार के हो गई न वो कि एक तो जमीन करें होती है शामलाज सरकार में ये इस सरकार के तरह से दी गई जमीन है तो वह जमीन दार से लिए तर्फ पेश्वरिव जुम. शुरूआ था नौ तो टाइप ठीक है उसके बाद है मुझे कुछ बोलना है ठीक है तो वह मैं बोल सकता हूं कहीं भी जा सकता हूं कहीं भी गुन सकता हूं तो इसका मतलब हो है liberty और liberty of thought, belief, faith and expression यहां पर यह याद रखना यह words liberty of liberty thought, thought, belief, faith, expression, worship मैं पूजा कर सकता हूं किसी की भी express कर सकता हूं अपने points को faith किसी मैं भी विश्वास कर सकता हूं बिलीव कर सकता हूं ठीक है और thoughts और process भी है मेरी कि मैं कुछ भी सोच रहे हैं यह मेरे rights है यह मेरा liberty ठीक है अब यहाँ पर याद रखना कि प्रेंबल में liberty है ठीक है और liberty जो है वह fundamental rights के ठीक है लेकिन यह enforceable in court of law है जो लिबर्टी है प्रेंबल तो चैलेंजेबल नहीं है सुप्रेम कोट में ठीक है लेकिन प्रेंबल में liberty मैंशन कर रखी है और इसका पावर जो है वह और लगी उसके कितने लोग मरें है अब मुझे जाने देंगे क्या नहीं क्यों नहीं जाने देंगे है क्यों मुझे रिस्टिक्ट करेंगी हुआ कि बहुत बहुत चोटा सा और बहुत इंप्लाइंट यहां प्लाई होता है fundamental rights जो है वो रिजनेबल रिस्टिक्शन का पाट होते हैं आप किसी कीया अब फटनमेंटाल राइट्स को सरकार क्या कर सकते है रिस्टिकश कर सकती है अंडर सरक monsters सब्सक्सदूरे होते हैं जिसके अंडर रिस्टिक्ट कर सकते हैं यह फट्डमेंटल राइट्स में आपको प्लियर होगा और यह लीबर्टी एकक्वालेटी एंफ्रेटर्निटी यह हमने कहां से डॉप्ट किया है तो जस्टी सोचल उस्टी सोचल उस्टी सवचल एकनोमिक एफन पॉलिटीक वी इन फिर यह जो बागी चाहा न ठीक है थोट बिलिफ एद एंगे यह वाइच के ढरल्स घ्रेटि आपिएपसर लिबिटी एंड की रेटरनी जी अंट लेटी यह तीन लिबटी एक्वारिटी औरस्रेटर्नी की हमने कहां से लिए हैं फ्रेंच को डारेक्ट याद करना है कुछ सोजना नहीं है उसके बाद एक्वालेटी का मतलब हो गया अब सेंस आप special privileges to any section of the society कोई special privileges नहीं होगी यहां वो exception अपॉइंट जो हम पढ़ेंगे अब आपको क्या करना है कि अब आपको क्या करना है कि जो fraternity है यहां पर sense of brotherhood है इसको याद रखना इसमें हमारा जो main target है fraternity के थूँ वो हम एक तो individual dignity को promote कर रहे हैं तो individual dignity यहां से जो है वो maintain रहेगी promote होगी दूसरा unity and integrity of the nation पहले यहां पर unity of the nation था लेकिन फिर इसमें फर्टी सेकंड अमंडमेंट एक्ट से integrity को भी एड किया गया तो तीन वर्ट जो है वो एड हूँ है प्रेंबल में एक socialist दूसरा secular और तीसरा integrity फर्टी सेकंड अमंडमेंट एक्ट से कि 1976 में अमंडमेंट हूँ थी जिसके थूज हो यह एड किया गया था क्लियर सिक्निफिकेंस की अगर हम बात करें प्रेंबल की तो यह करता है basic philosophy को हमारे समीदान की जो मैं आपको बता चुका हूँ इसमें नहीं जा सकते हैं उसको चैलेंज करने के लिए कि सर हमारा प्रेंबल में हमें यह अधिकार मिल रखा है और यह हमारा effect हो रहा है not challengeable in court of law प्रेंबल चैलेंजेबल नहीं है अब दूसरा point आता है उसके बाद कि क्या यह integral part है उसको में भी आगे discuss करते हैं तो वैसे याद रखना कि प्रेंबल जो वो integral part है हमारे सम्विधान का basic structure है जो प्रेंबल है वो basic structure का part है यानि कि प्रेंबल को आप जो वो amendment के तुरू हटा नहीं सकते और अगर आपको प्रेंबल में amendment करनी है तो आपको basic structure को effect नहीं करना है दन उसके बाद जो हमें याद रखना है वो यह कि प्रेंबल को basic structure का part है या नहीं इसके regarding तीन cases वो रखे हैं पहला cases था 1960 का बेरुबुरी union case बेरुबुरी union case में कहा था Supreme Court ने कि सम्मिधान में प्रेंबल जो है वो सम्मिधान का part नहीं है सबसे पहले Supreme Court ने ये कहा बेरुबारी union case में 1960 में कि प्रेंबल जो है वो basic structure का part नहीं है और Supreme Court का part नहीं है सुरी Supreme Court का नहीं, constitution का part नहीं है लेकिन 1973 में यहाँ पे क्या हुआ केश्वननदा भारती case में जो है वो Supreme Court ने कहा कि प्रेंबल जो है वो constitution का part है उसके बार 1995 में LIC case हुआ था जिसमें भी ये कहा है कि प्रेंबल जो है वो हमारे संभीधान का integral part है ऐसा क्यों? क्योंकि जो प्रेंबल में mentioned है वो हमारे संभीधान में mentioned है तो देखो दो तिन concept हमें याद रखने है सबसे पहला ये, इनको आप लिख लो note कर लो उनको साथ में, अलग से भी note कर लो ताकि आपको याद रहे प्रेंबल के regarding, तो सबसे पहला है कि प्रेंबल जो है वो supreme court में challenge नहीं कर सकते है not challengeable ठीक है, not enforceable in court of law पहला point, दूसरा प्रेंबल में amendment की जा सकती है amendment करके हमने 40 second amendment हमने करी तो उस case में हमने क्या किया था यहाँ पर socialist, secular और integrity, यह तीन words जो है वो यहाँ पर add किये है clear हाँ जी सर और साथ में प्रेंबल क्या है, हमारे समिधान का part है यह दो cases हैं जिसमें यह कहा गया अब मैंने आपको वो word लिखाये थे, सबसे पहले कौन कौन से थे वो word sovereign socialist secular democratic republic ठीक है, अब इन पर हम एक बार चर्चा करते हैं क्यूंकि नहां से ना UPSC में एक बार question बन रखा है और UPSC के PYQ मतलब हमारे लिए बहुत इंपर हमने कौन कौन से बड़ अठाये socialist, secular जब भारत 26 जनवरी को republic बना था तो उस टाइम भारत के पास क्या था sovereign democratic republic clear रूआ यह पूछ रखा है question एक बार 26 जनवरी को भारत के पास क्या था sovereign थे हम democratic थे और republic socialist और secular नहीं थे यहां पर आड के हुए लेकिन हमारे समिजान में indirectly तो mentioned है, directly नहीं mentioned था so I hope यह प्रेंबल की क्लास आपको clear हो गई होगी thank you कलास का कूष्ड पन्ना भारे और भारे क्लो पारे